अब ही मैंने शुरुवात की है जोनी की सुबह के नौ बजे हम ट्रेक कर रहे हैं यह ब्रिज आपको अन्दवे मिलेगा तो यह बहुत ही एक्साइटिंग ब्रिज है जहां पे आप फोटोस वगेरे क्लिक कर सकते हो और वहाँ उपर आपको जो दिख रहे है वो वाटरफॉल है तो हम वाँ जाने वाले है अब और हम वाटरफॉल के यहां पहुछ गए है ये देवकुन का वाटरफॉल और यह हूँ मैं जो की रील बनाने की कोचिश कर रही हूँ और एंजॉय कीजिए ये रील मेरे इंस्टाग्राम पे और ये रहा देवकुन का वाटरफॉल वीडियो लेना ना भूलिए स्लो मोशन वाले जो कि आपके रील के लिए काम आएंगे और एंजॉय कीजिए ये वाटरफॉल को देवकुन सबसे बड़ा ही खुबसूरत और लंबा वाटरफॉल है इसका जो एर प्रेशर वाटर प्रेशर इतना है कि आप एकदम बहग जाएंगे तो अब आता है वक्त एक ग्रूप फोटो का ये तो जाते वक्त एक पैच हमको ऐसा मिला जहांपे हमको क्रॉस करना था और हमारे शूज और सॉक्स पुरा गीला हो गया था इसमें क्योंकि पानी में पैर डालना ही था तो मिलेगा आपको ये पैच भी तो लेट्स टेक सम ड्रोन शॉट ये बहुत ही खुबसूरत ड्रोन शॉट्स में ले रही थी यहां पर इंजोई कीजिए सारे शॉट्स को कि अपको लगाश सकति के खाश करें पाने हममिरा भी घवीद को गम संह भी में कि तोस्ट में अआब इस निवदा अचवार के गिचे इस है 하면 तोकूः अगर आप आपके पैमिली के साथ या लवडवान्स के साथ आ रहे हैं तो आप कंप्लीटली एंजॉई करोगे जरूर आपका स्विम्सुट लेका रहाना क्योंकि पाने में जाने का बहुत मन करेगा यहां पर जो सारे स्टोन्स है उसके बहुत शाप एज़िस है तो आप केर्फूर रहे हैं जब आप इस पर वॉप करते हो और शूज काफी कंपटिकल वाला पहनिए ताकि यह स्लिप वगेरा ना हो यहां पर क्योंकि यह बहुत ग्रीसी होता है रेनी सीजन के टाइम पर यह था पूरा देवकुन का वाटरफॉल आप नीचे ही एंज़ॉय कर सकते हो और कोई स्पेस नहीं है यहां पर जाने के लिए ना ही आपको चेंज करने के लिए कोई जगह है तो यह था बहुत ही उम्दा वाटरफॉल का एक्सपिरियंस जो मैंने एंज़ॉय किया वोप आपको भी यह वीडियो अच्छा लगा होगा बहुत ही छोटा सा व्लॉग रखाया मैंने कुछ जादा कुछ मैंने आपको एक्स्प्लेइन नहीं किया है सारा कुछ आपको गूगल में बिल जाएगा So, thank you for watching my video and do not forget to give a big fat thumbs up and subscribe to my channel. Bye!